तो Zip के लिए देखिए आपको यहाँ पर हमने नॉर्मल साइज़ की Zip ली है और कलर इतना अच्छा मैच नहीं हुआ इसका, क्योंकि Zip में बहुत ही कम कलर आते हैं, इतना अच्छे से मैच अगर ना भी होता है तो हमें जो मिलती जुलती है वही लगानी पड़ती है। इसके लिए हमने तीन इंच की चौड़ाई वाली और करीबन नौ इंच की लंबाई वाली दो पट्टियाँ ली हैं। जो दूसरी है उसकी चौड़ाई थोड़ी सी कम है इससे, इसकी करीबन जो चौड़ाई है वो ढाई इंच है। यहाँ से लंबाई दोनों की बिल्कुल सेम रखी हुई है और बीच में से फोल्ड करके इसको आयरन कर दिया है। अब यहाँ पर हमें कुछ मार्किंग करनी होंगी। देखिए ऊपर से आप सात इंच पर मार्किंग करेंगे, क्योंकि सात इंच तक ही हमें अपनी Zip को लगाना है। इस तरह से कट लगा दीजिए, ये देखिए इस तरह से। अब जो पट्टी हमने रेडी की थी, दो पट्टियां हमने ली थी ना, उनको लगाना है। तो उल्टा करके रख लीजिए फ्रंट वाले पार्ट को, और जो तीन इंच की चौड़ाई वाली पट्टी थी, चौड़े वाली पट्टी, उसको आपको यहाँ पर रखना है। जितना भी नीचे तक जाइए कट से जाने दीजिए और इसको सिलाई लगा करके अटैच कर दीजिए। ध्यान रखिए ये उल्टे वाली साइड करना है, इसको पलटेंगे तब ये सीधी वाली साइड आएगी हमारी। नाखून की मदद से इस तरह से अच्छे से प्रेस करते चलेंगे ताकि कोई भी अगर खिंचाव है तो वो दूर हो जाए। अब पलट दिया है तो ये सीधी वाली साइड पर आ गई है। अब इसको आपको नीचे कुछ मार्जिन दिखाई देगा, उस मार्जिन को कवर करना है यहाँ पर और इसको आधा इंच फोल्ड कर देना है इस तरह से। इसके किनारे से होते हुए सिलाई लगा देंगे तो ये अटैच हो जाएगी। जो हम ये Zip लगा रहे हैं यहाँ पर, ये टोटली जो है गुम करके लगा रहे हैं, आपकी Zip जो है बाहर की तरफ दिखाई नहीं देगी। तो उसके लिए आपको यही मेथड फॉलो करना होता है। Zip लगाने के बहुत सारे मेथड हैं, लेकिन जो आपका गुम करने वाला है, गुम करने वाला मेथड यही है। इस तरह से आपकी ये पट्टी आ जानी चाहिए किनारे से सिलाई लगाने के बाद। अब जो दूसरी वाली पट्टी है हमें उसको लेना है। यहाँ पर देखिए Zip की दो साइड होती है, ये इसकी उल्टी वाली साइड है, ये इसकी सीधी वाली साइड है, ठीक है। तो ये सीधी वाली साइड आपको क्या करनी है, इस पट्टी के ऊपर यहाँ पर रखना है और सिलाई लगा देनी है। अब बहुत सारे लोग देखा होगा आप कहते हैं कि Zip के लिए आप सिंगल फुट का यूज़ करें, सिंगल फुट से ही Zip लगेगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप इस तरह से नॉर्मल फिट से भी आप अपनी Zip को आसानी से लगा सकते हैं। इसके बिल्कुल पास से सिलाई लगाने की ज़रूरत नहीं है, दूर से भी लग जाए तो ठीक है, पास से लग जाए तो भी ठीक है। बस वो हिस्सा जो आपकी Zip को बंद करने के लिए चाहिए होता है साइड में, बस ये हमारा बाहर की तरफ जो है निकला हुआ होना चाहिए पूरा। इस ये आपका सिलाई के अंदर नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपकी Zip जो है बंद नहीं होगी। तो इस तरह से इसको हमें तैयार करना है। अब देखिए इसको हमें बैक वाले पार्ट को ले लिया हमने, यहाँ पर ध्यान दीजिए बैक पार्ट को ले लिया है। ऊपर हमने ढाई इंच का कट लगाया था कटिंग के टाइम, देखिए ये वाला। अब जो भी इलास्टिक आप डालेंगे ना इसमें, वो इलास्टिक आप यहाँ पर ले लीजिए और इसको इस तरह से डबल फोल्ड करके देखिए कि कहाँ तक आपकी इलास्टिक आ रही है। इसका मतलब इतना ही आपको यहाँ पर क्या करना है, छोड़ देना है, ठीक है। चाहे आप डेढ़ इंच के लगाए, दो इंच के लगाए, जितनी भी आप लगा रहे हैं ना, उतना ही आपको उसी के अकॉर्डिंग साढ़े तीन से चार इंच आपका ये छूट जाता है।
तो इस तरह से मार्किंग करनी है। अब इसके बाद हमें सात इंच पर निशान लगाया है, जो हमने फ्रंट में लगाया था सात इंच पर, वो डायरेक्ट लगा दिया था। यहाँ पर इस तरह से लगाएंगे। देखिए यहाँ पर सात इंच की मार्किंग हमने कर दी है। अब यहाँ दोनों साइड भी आप छोटे-छोटे कट डाल दीजिए, कुछ इस तरह से आ जाएंगे। अब इन्हीं कट्स में से अंदर की तरफ अपने फैब्रिक को फोल्ड कर दीजिए और नाखून की मदद से प्रेस कर दीजिए। अब यहाँ पर जो हिस्सा हमने अभी-अभी तैयार किया है उसको इसके नीचे लगा दीजिए और यहाँ पर आप सिलाई लगा दीजिए। अगर आप सिंगल फुट का यूज़ करते हैं तो अच्छी बात है, अगर आपके लिए आसानी है तो अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी, लेकिन अगर नॉर्मल फिट भी यूज़ करते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको मैं दिखाई रही हूँ लगा करके, इस तरह से पिन आप लगा सकते हैं और फिर आप यहाँ से सिलाई लगा दीजिए इसके ऊपर से ही। अब इसको दूसरी साइड फिक्स कर लीजिए, कहीं पर भी दो से तीन पिन भी आप लगा सकते हैं स्टार्टिंग में, ताकि आपके हिले डुले ना। और उंगलियों के नीचे दबा कर रखें, देखिए जैसे मैं आपको यहाँ पर दबा करके दिखा रही हूँ, इस तरह से इसको दबा कर रखें। सिलाई को आप नीचे की तरफ ले आइए तो एक साइड में हमारी जो जिप है ना, देखिए वो अटैच हो चुकी है। अब जो दूसरे वाला एरिया है, ये वाला, ये हमारा फ्रंट के साथ अटैच होगा। तो फ्रंट के साथ देखिए कुछ इस तरह से आएगा कि इसको पलट करके रख देंगे। दोनों ही प्लाजो की पार्ट की सीधी वाली साइड अंदर की तरफ है, उल्टी वाली साइड बाहर की तरफ है। अब जो जिप है जस्ट इसको यहाँ पर रखना है। अब इसको यहाँ पर सिलाई लगा करके अटैच कर देना है। सिर्फ तीन से चार सिलाइयों में ही आपकी जिप जो है लग जाएगी, पूरी तरह से गुम हो जाएगी। देखिए यहाँ पर भी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है कि आप बिल्कुल पास से सिलाई लगाएं, इस तरह से नॉर्मल सिलाई भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरह से आपकी जिप अटैच हो चुकी है यहाँ पर। और अब हमें क्या करना है, नीचे से ना अभी भी ये खुला हुआ हिस्सा है तो इसको हम इस तरह से ले लेंगे। और जहाँ पर आपकी सात इंच वाली मार्किंग हुई थी ना, कट वगैरह लगाए थे, वहाँ से आपको सिलाई लगानी शुरू करनी। इस तरह से तिरछी सिलाई लगानी है यहाँ से, ताकि नीचे वाली साइड से जो आपकी जिप है पूरी तरह से सिलाई में आ जाए। देखिए इस तरह से आप इस सिलाई को नीचे तक भी लेकर जा सकते हैं, फिर यहाँ पर भी छोड़ सकते हैं। देखिए ये सिलाई लगाने के बाद ना नीचे से कुछ इस तरह से आपकी जिप हो जाएगी, ठीक है, अटैच हो जाएगी और ये हिस्सा आपका ओपन होगा, ठीक है, इस तरह से ओपन होगा। अब जो फ्रंट वाला हिस्सा है ना वो इसको पूरी तरह से गुम कर लेगा, तो फ्रंट वाले को इस तरह से आपको सिलाई लगा देनी है। ध्यान रखिए सिर्फ फ्रंट वाले पे लगानी है और इसको लगाने के लिए अपनी जिप को आपको ओपन कर लेना है, तब ये सिलाई आपको लगानी है। यहाँ से इसको एक दूसरे के ऊपर रख लीजिए। अब थोड़ी सी सिलाई आप यहाँ पर भी लगा दीजिए अच्छे से, इसको रिवर्स स्टिच में डाल देना है ताकि ये सिलाइयाँ आपकी निकले ना।
यहाँ से अपने धागे को कट कर लीजिए। अब जो Zip है हमारी पूरी तरह से लग करके तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं टोटली ये गुम हो चुकी है, कहीं से भी ये आपको नज़र नहीं आएगी, ठीक है। उम्मीद करते हैं ये तरीका आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी ट्राई कीजिएगा, पहले किसी रफ कपड़े पर अटैच करके देख लीजिएगा कच्ची सिलाइयों के साथ, ताकि आपको दिक्कत ना आए, ठीक है। देखिए पूरी तरह से बहुत ही अच्छे से हमारी Zip जो है लग चुकी है। एक्स्ट्रा वगैरह कहीं से भी दिखाई दे रहा है तो उसको आप कट कर सकते हैं, ठीक है। अब हमें तैयार करनी है, नेक्स्ट स्टेप हमारा होगा अपना जो फ्रंट पार्ट है इसके लिए बेल्ट को हमें तैयार करना है। देखिए इस तरह से आपकी ये आनी चाहिए, रेडी होनी चाहिए, ठीक है। अटैच करने के लिए फ्रंट पार्ट को हमने उल्टा करके रख लिया है। ध्यान दीजिए हर स्टेप का फ्रंट पार्ट को हमने यहाँ पर उल्टा करके रखा है और जो हमारी पेस्टिंग वाला हिस्सा था उससे दूसरे वाला हिस्सा है ना, ये वाला इसके साथ हमारा अटैच होगा, ठीक है। Zip वाली साइड आपको एक्स्ट्रा निकाल देना है, जो भी एक्स्ट्रा है वो Zip वाली साइड निकलेगा, ना कि दूसरी साइड, क्योंकि Zip वाली साइड आपके हुक लगेंगे तो वहाँ पर आपको बेल्ट एक्स्ट्रा चाहिए होगी। यहाँ पर आधा इंच का आप गैप रखेंगे, मार्जिन रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। आधा इंच से कम ना रखें, नहीं तो ये बेल्ट आपकी बड़ी हो जाएगी, चौड़ी हो जाएगी ऊपर से। आधा इंच से ज़्यादा भले ही हो गैप, लेकिन आधा से कम ना रखिएगा। देखिए इस तरह से आप बहुत ही आसानी से इसको अटैच करेंगे। अब इसको फोल्ड करेंगे तो ये हमारी फ्रंट वाली साइड आ जाएगी, सीधी वाली साइड पर ये अटैच होकर के आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर हमने फोल्ड कर ही दिया था इसको पहले ही। अब जो नीचे वाली सिलाइयाँ हैं ना, उनको आपको इसके नीचे दबाते चलना है। वो सिलाई आपकी नज़र नहीं आनी चाहिए जो नीचे हमने अभी अभी लगाई थी ना। और बिल्कुल किनारी से होते हुए यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। देखिए कितनी अच्छी आपकी फिनिशिंग आई है अगर आप इस तरीके से काम करते हैं। बहुत ही अच्छा आपका एक्सपीरियंस रहेगा इन स्टेप्स को आप अगर फॉलो करते हैं। देखिए यहाँ पर हमें बेल्ट को ना एक्स्ट्रा लेना था क्योंकि यहाँ पर हमारे हुक लगेंगे, तो इसलिए इस साइड आपको बेल्ट को एक्स्ट्रा निकालना है, ना कि दूसरी वाली साइड पर। देखिए जो भी आपका अब रह गया है उसको भी आपको स्टिच कर लेना है, बिल्कुल एंड तक इसको स्टिच कर देंगे, कट कर देंगे। देखिए अब यहाँ पर आपका हुक लगेगा, तो हुक के लिए हमें यहाँ पर एक्स्ट्रा लेना है। ऑलमोस्ट चार इंच हम यहाँ पर एक्स्ट्रा ले लेंगे अपने हुक के लिए। तो मार्किंग कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट आप यहाँ पर कट भी कर सकते हैं। इतना हमें चाहिए, जो बाद में बच गया है ना उसको फेंकना नहीं है, अभी उसको यूज़ करना है, इसलिए एक्स्ट्रा हमने लिया था स्टार्टिंग में ताकि वो यूज होगा। अब इसको अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद इस तरह से फोल्ड लगा दीजिए, इस तरह से देखिए आपका ये आना चाहिए। अब यहाँ पर हम लगाएंगे हुक को। देखिए हुक में आपके चार हिस्से होते हैं, जो जेंट्स हुक होता है एक ये होगा, इसके साथ नीचे ये जाएगा, इसके साथ ये दो इसमें नुकीले हैं तो दो जो है होल है वो इसके नीचे आएगा। अब जो आपको लगाना है इसको यहाँ पर आप आधा इंच इसको अंदर की तरफ ले लीजिए।
और इसके बीचों बीच आप इसको थोड़ा सा ज़ोर से आपको इसको प्रेस करना होगा। साइड का ध्यान रखिएगा ये बंद कैसे होगा, तो उसके अकॉर्डिंग जैसे मैं दिखा रही हूँ ऐसे ही आपको लगाना है। देखिए थोड़ा सा ज़ोर से प्रेस करेंगे तो इसके पार निकल जाएगा बिल्कुल, ये दूसरी साइड आ जाएगा इस तरह से। अब इसके नीचे वाले हिस्से को इसमें लगा देंगे इस तरह से। तीन होल थे तो तीन ही आपके यहाँ पर लगेगा ये। और यहाँ पर आप इसको चाहे तो कैंची की मदद से इनको दबा सकते हैं या फिर कोई और भारी चीज़ है तो उससे दबा सकते हैं, लेकिन बहुत ज़ोर से चोट नहीं मारनी है इसके ऊपर, नहीं तो पूरा हुक ही मतलब प्रेस हो जाएगा। तो हल्की हल्की इसके ऊपर चोट न लगाएंगे तो इस तरह से आपका ये फिक्स हो जाएगा, ठीक है। अब इसके दूसरे वाले हिस्से में आपको फिक्स करना है। देखिए अच्छे से इनको दबा दीजिएगा क्योंकि ये आपकी स्किन में चुभ सकते हैं अगर आपने इनको अच्छे से सेट नहीं किया तो, ठीक है। ये हमारी स्किन में चुभ सकते हैं, तो इसको अच्छे से सेट कर लेना है। अब इसको यहाँ पर आप सिलाई लगा देंगे ऊपर से। हम नहीं चाहते नीचे वाले साइड पे भी आपकी सिलाइयाँ दिखे मतलब ज़्यादा एक्स्ट्रा, तो आप चाहे तो नीचे वाले हिस्से जो ओपन रह गए हैं यहाँ पर आप तुरपाई डाल सकते हैं। बाकी आपकी चॉइस है, चारों तरफ से इसको सीलना चाहें तो यहाँ से भी सील सकते हैं। मैंने यहाँ पर इतना ही इसको सेट कर दिया ताकि हमारी बेल्ट बिल्कुल प्लेन दिखे। अब बैक वाले हिस्से को इसके साथ मिलाएंगे। जहाँ तक बेल्ट आई है यहाँ तक आपको मार्किंग कर देनी है। और यहाँ पर आपको क्या करना है, जो ये हिस्सा हमारा बचा था इसको यहाँ पर आपको फोल्ड कर देना है और इसके ऊपर आपको इसको लगा देना है। हमने इसको एक्स्ट्रा इसीलिए लिया था ताकि एक ही बार में ये पूरा पोर्शन बन जाए बेल्ट के साथ ही, तो इसीलिए हमने शुरुआत में ही इसको एक्स्ट्रा लिया था। बाकी आपकी नॉर्मली कभी भी प्लाजो में जॉइंट नहीं लगता है बेल्ट में, इसी तरह से निकल आती है आसानी से। हुक लगाते हैं तभी आपका जॉइंट वगैरह आपको डालना पड़ सकता है। देखिए इस तरह से सेट हो जाएगा। ऊपर से इसको हमें कट कर देना है, जो भी इसका एक्स्ट्रा वाला पोर्शन है इसको कट कर देना है, ठीक है। देखिए बिल्कुल इसके साथ ही कवर हो जाना चाहिए, इस तरह से ये हमारा आना चाहिए, ठीक है। तो ये पूरे दोनों ही हिस्से हमारे तैयार हो चुके हैं। अब नीचे वाला हुक लगाना है तो उसके लिए इसके नीचे जस्ट आपको मार्किंग करनी है ध्यान से। देखिए इसके नीचे अंदर करीबन आधा से पौना इंच आपका ये अंदर चले जाएगी, तब आपको इसकी मार्किंग करके और इसको भी यहाँ पर अच्छे से प्रेस करेंगे तो ये दूसरी वाली साइड इसके दोनों ही नुकीले हिस्से निकल करके आ जाएंगे। देखिए इस तरह से आपको इसको फिक्स कर देना है। यहाँ पर आप जो इसके नीचे वाला हिस्सा था, इसका कवर था एक तरह से, इसको आपको लगा देना है और इसको भी आपको हल्के से दबा देना है दोनों साइड से। ध्यान रहे ये बिल्कुल अच्छे से फिक्स हो जाने चाहिए, नहीं तो ये कहीं भी आपको चुभ सकते हैं पहनते टाइम। ये देखिए अच्छे से आपको इनको फिक्स कर देना है। देखिए इस तरह से ये आपका आ जाएगा पूरा। इसको बंद करके देख लीजिएगा एक बार तैयार होने के बाद ये अच्छे से आपकी सही पोजीशन पर आए हैं या नहीं, तो इनको आप यहाँ पर इस तरह से बंद करके देख लीजिएगा, ठीक है। तो हमारे कुछ इस तरह से आ जाएंगे, आपके भी इसी तरह से ये आने चाहिए। अब जो हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा वो होगा, अब जो बैक वाला पोर्शन है इसमें हम इलास्टिक डालेंगे। तो इसको आप देख सकते हैं फाइनली सभी पोर्शन कुछ इस तरह से ये तैयार हो जाएंगे।